तो कैसे हो भाई लोग, आज की इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं Binance पे कैसे आप विड्रॉ कर सकते हैं। देखिए, हम लोग ज़्यादातर P2P use करते थे, लेकिन P2P के साथ बहुत सारी प्रॉब्लम्स अब हमें देखने को मिल रही है। P2P का जो मेन प्रॉब्लम ये है कि मेरे कुछ जो सब्सक्राइबर्स हैं या फिर मेरे भाई बोलो, उनके अकाउंट कुछ यहाँ पे फ्रीज होने लगे और एक्चुअल में यहाँ पे आर्टिकल्स भी आने लगे कि बहुत सारे लोग साथ ये प्रॉब्लम देखने को मिल रहा है, अकाउंट फ्रीज कर दिया जा रहा था क्योंकि जो नेक्स्ट पर्सन पेमेंट करता था उसके अकाउंट से इलीगल एक्टिविटी होती थी, वो मनी लॉन्ड्रिंग या फिर ड्रग डीलिंग जो भी काम था वो इलीगल एक्टिविटी करता था और जब वो पैसे भेजता था तो हमारे अकाउंट की लग जाती थी और हमारा बैंक हमारे अकाउंट फ्रीज कर देता था। और ऐसे में जब एक बार अकाउंट फ्रीज हो जाता है तो बहुत प्रॉब्लम्स हमें देखने को मिलती है और बहुत ज़्यादा आपको दिक्कत आती है, आपका पूरा पैसा फ्रीज हो जाता है। और दूसरा इशू ये हो जाता था कि जब हम पेमेंट करते थे तो कई बार हमारे साथ एक ऐसा यूज़र आ जाता था जो अनटिक कर देता था कि हमें पेमेंट मिला ही नहीं, पेमेंट नहीं मिलने पर टिक करता था कि इस बंदे ने हमें पेमेंट नहीं किया, बल्कि पेमेंट हम लोग कर देते थे, तो यहाँ पे वो रिपोर्ट कर देता था। तो ऐसे में Binance क्या करता था, जो हमारे अकाउंट को बैन लगा देता था या फिर परमानेंट डिलीट कर देता था। तो ये सारा इशू देखते हुए Binance को पास जब ये लगातार रिपोर्ट आने लगी और Binance ने भी यहाँ पे देखा कि ये P2P fraud है वो बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है, तो Binance ने यहाँ पे अपनी तरफ से एक फीचर लॉन्च किया है। अब आप Binance के थ्रू ही जो USDT है उसको सेल करके, जो भी क्रिप्टो है उसको सेल करके डायरेक्ट आप अपने बैंक अकाउंट में पैसे मंगा सकते हैं। अब कैसे मंगा सकते हैं, ये ईजी स्टेप है, चलिए इसके बारे में हम जानते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, Binance ऐप अपना ओपन कर लेना है और यहाँ पे जो वॉलेट का ऑप्शन दिख रहा है इस पर आपको क्लिक करना है। वॉलेट पे ऑप्शन आपको क्लिक करने के पहले बता दूं, जब भी आपका जो क्रिप्टो है उसको अगर अपने अकाउंट में भेजना है तो ये जो आपकी फंडिंग है ना, इसमें कुछ ना कुछ पैसे होने चाहिए। तो इसके लिए क्या करना पड़ेगा, सिंपल आपको स्पॉट पे क्लिक करना है, इस पे आना है, ठीक है, और यहाँ पे ट्रांसफर पे क्लिक करना है और ट्रांसफर पे दो ऑप्शन है, from spot wallet to funding, इस पे क्लिक करना है। और ये ऑप्शन है कि यहाँ पे आपको कौन सा क्रिप्टो सेलेक्ट करना है, ये हम सेलेक्ट कर लेंगे, USDT यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे और कितना USDT आप भेजना चाहते हैं अपने फंडिंग में, तो यहाँ पे जितना आप भेजना सकते हैं भेज सकते हैं। जैसे मुझे अभी 50 USDT की ज़रूरत है तो मैं 50 सेलेक्ट करूँगा और कंफर्म ट्रांसफ़र पे क्लिक कर दूंगा। कंफर्म ट्रांसफ़र पे क्लिक करते ही यहाँ पे आपको अब ओपन कर लेना है Binance पे। आपको यहाँ पे P2P open नहीं करना है, कुछ लोग यहाँ कंफ्यूज हो जाएंगे। यहाँ पे P2P भी है और Binance pay भी है, तो इस पर थोड़ा कंफ्यूजन दूर कीजिएगा। तो अब हम यहाँ पे Binance pay पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको Binance pay पे बहुत सारे ऑप्शन आपको दिख रहे होंगे। यहाँ पे आप अगर जो हॉट डील्स इनका है, अगर अपने क्रिप्टो को पबजी में कुछ आइटम खरीदना हो, स्टीम में भेजना हो, गेमर्स हैं तो इनके लिए भी अलग अलग यहाँ पे ऑफर दिया गया है। डायरेक्ट अपने क्रिप्टोज को यहाँ पे कूपन कोड में या फिर गिफ्ट कार्ड में रूप में आप भेज सकते हैं, अलग अलग ये जो डील चल रहा है। अब हमें क्या चाहिए, हमें जो मेरा क्रिप्टो है वो हमें INR में चाहिए हमारे बैंक अकाउंट में। तो इसके लिए सिंपल से यहाँ पे आपको ऑप्शन दिख रहा होगा सेंड कैश, ठीक है, इस पर आपको क्लिक करना है। इस पर जैसे हम क्लिक करेंगे ये ऑप्शन आपके पास आ जाएगा, cash out crypto and get fiat in a fast.
तो इनका कहने का मतलब क्रिप्टो बहुत जल्दी आपके अकाउंट में पहुंचा दिए जाएंगे, बहुत लो फीस है, फिक्स रेट है। और यहाँ पे जो नॉर्मल P2P में जो रेट 90 92 चलता है, यहाँ पे थोड़ा लोअर है। यहाँ पे जैसे वहाँ पे 90 होगा तो यहाँ पे 87 या फिर 88 होगा। तो एक ये भी चीज़ें हैं, ये आप यहाँ पे नोटिस कर सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पे हम जो ट्राई नाउ है इस पर क्लिक करेंगे, क्योंकि मैं भी पहली बार ट्राई कर रहा हूँ और यहाँ पे आपको सिखाना भी पड़ेगा, इसीलिए मैं अपने दूसरे अकाउंट से यहाँ पे आपको बता रहा हूँ। तो पहला तो ट्रांसफ़र टू इंडिया है और आपको उसको इंडिया ही रहने देना है, लेकिन अगर आप दूसरी कंट्री के हैं, बांग्लादेश, नेपाल, पाकिस्तान, तो आप अपना कंट्री सेलेक्ट कर सकते हैं। और उसके नीचे आ जाता है तीन ऑप्शन, तीन ऑप्शन जैसे कि इंडिया में IMPS, UPI, bank India, तो ये ऑप्शन चलता है। और मोस्टली मुझे लग रहा है कि लोग यूपीआई ही चुनेंगे। और IMPS भी है, आप अपने जो क्रिप्टो है उसको सेल करके जो पैसे हैं डायरेक्ट अपने बैंक अकाउंट में मंगा सकते हैं। अब यहाँ पे मैं यूपीआई चुनूंगा, ठीक है। यूपीआई चुनने के बाद एक चीज़ मैं बता दूं, अगर आप IMPS चुनते हैं, यूपीआई चुनते हैं या फिर जो भी ऑप्शन चुनते हैं, तो जिस नाम से आपका Binance रजिस्टर है, जो आपने पैन कार्ड या फिर जो आपने केवाईसी किया है, जैसे मेरा नाम अनिल दुबे है, तो मेरे बैंक अकाउंट में भी जाहिर सी बात है वही नाम होगा, यूपीआई में भी वही होगा, तो यही होना चाहिए। वो यूपीआई आईडी भी आपका होना चाहिए या फिर बैंक अकाउंट भी आपका होना चाहिए। किसी थर्ड पर्सन या फिर थर्ड पार्टी को भी पे नहीं करते, क्योंकि P2P में जिस तरीके का फ्रॉड हो रहा था और ये लोग भी काफ़ी सिक्योरिटी चाहते हैं ताकि ये समझ सकें कि ये बंदा के केवाईसी हुआ है, इस बंदे का पैन कार्ड, आधार कार्ड हमारे पास है और हम इसी अकाउंट में पैसे ट्रांसफर करने वाले हैं, तो वो लोग काफ़ी सिक्योर तरीके से ये मेथड अपना रहे हैं। और ये P2P को ही मॉडिफाई करके बनाया गया है। एक चीज़ मैं आपको क्लियर कर दूँ, ये ऑप्शन Binance की तरफ से है लेकिन सिक्योर है, कोई भी इसमें इशू नहीं होने वाला, ठीक है। तो यहाँ पे यूपीआई पे क्लिक करूंगा तो यहाँ पे ऐसा लिखा आ जाएगा। मेरे पास दो यूपीआई आईडी है, मैंने पहले से यहाँ पे एंटर किया हुआ है, आप यहाँ पे एंटर कर सकते हैं और ये आपका नाम लिखा आ जाएगा, आपका ऊपर जो भी नाम होगा। फॉर एग्जांपल जैसे मेरा नाम अनिल दुबे है और मेरा यूपीआई आईडी लिखा रहा है। अब एक चीज़ और बता दूं, यहाँ पे जैसे कोई और नाम होता अनिल की बजाय अगर विनोद हो जाता तो ये रिजेक्ट कर देता, क्योंकि ये डिटेक्ट कर लेता कि मैं किसी और के अकाउंट में पैसे भेज रहा हूँ, तो ये यहाँ पे नहीं चलेगा। मेरे नाम से Binance है तो मेरे नाम के बैंक अकाउंट पर ही पैसे ये भेजेगा, ये इनका रूल है। कंटिन्यू पे हम क्लिक करेंगे, ठीक है। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे इस तरीके का पेज आपके पास ओपन हो जाएगा। यहाँ पे यहाँ पे आपको कुछ करना नहीं है, जितना यूएसडीटी आपको ट्रांसफर करना है वो यहाँ पे एंटर कर देना है। जैसे 50 मेरे पास है तो टोटल 50 मैं ट्रांसफर करना चाहता हूँ अपने बैंक अकाउंट में, और ये कैलकुलेट करके बता देगा कि INR में कितना हुआ, ठीक है। और ये कैलकुलेट करके बता दिया INR में इतना हुआ। और यहाँ पे फीस भी है, लगभग हाफ यूएसडीटी ये फीस भी ले रहा है, 0.5 यूएसडीटी फीस है। और ये मुझे दे रहा है 87.58, मतलब लगभग एक रुपये कम है नॉर्मल जो यहाँ पे P2P हो रहा है, एक या डेढ़ रुपये यहाँ पे कम है। लेकिन ये सिक्योर है और मुझे कोई टेंशन होने वाला नहीं, तो मैं यही मेथड चुनूंगा। और टोटल हो रहा है चार हज़ार तीन सौ पैंतीस रुपये और तिरसठ पैसे। ये चीज़ आप नोटिस कीजिएगा, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। ये जो मनी है ये आपके बैंक अकाउंट में आना चाहिए, आने के बाद ही आपको यहाँ पे रिलीज़ करना है, ठीक है।
तो अब यहाँ पे मैं कंटिन्यू पे क्लिक करूँगा। कंटिन्यू पे क्लिक करते ही आपके पास ऐसा पेज ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पे आपको समझ में आ जाएगा कि यहाँ पे अब Binance जो है P2P का ही जो अपग्रेडेड वर्जन है वो यूज़ कर रहा है, मतलब P2P को ही मॉडिफाई किया है। बस हुआ क्या है, जो मुझे पैसे भेज रहा है वो Binance के थ्रू वेरीफाइड है, Binance का ही मर्चेंट है और Binance ने उसे वेरीफाई किया है, तो कोई इशू नहीं है, ना ही वो इलीगल एक्टिविटी करता है, ना ही कोई प्रॉब्लम है। अगर कुछ होता है तो Binance उसकी जिम्मेदारी लेगा। और यहाँ पे आपको वेरिफिकेशन का टिक मिल जाएगा, तो ये चीज़ आप चेक कर सकते हैं। और बायर्स नेम भी है, ठीक है, यहाँ पे बायर्स नेम भी है। तो सिंपल तरीके से मैसेज यहाँ पे चैट आपके सामने इस तरीके का चैट लिख के आ जाएगा, आप सिंपल हाई लिख के भेज सकते हैं। और वो पेमेंट रिलीज़ करने के बाद मैसेज आ जाएगा पेमेंट हुआ कि नहीं, ठीक है। तो यहाँ पे थोड़ी देर बाद उसके साइड से मैसेज आ गया, पेमेंट कंप्लीट हो गया है, प्लीज़ रिलीज़ कर दो, ठीक है। एक चीज़ मैं आपको और बता दूं, मैं Binance पे खुद वेरीफाई हूँ, मैं यहाँ पे कंटेंट क्रिएटर हूँ Binance पे। जब आप Binance पे Trading Copter लिख कर सर्च करोगे तो मेरी आईडी मिल जाएगी, आप मुझे फॉलो कर सकते हो। तो यहाँ पे चैट में लिख के आ गया कि इन्होंने पेमेंट भेज दिया है, तो यहाँ पे मैं सिंपली लिखूंगा कि मैं चेक करता हूँ, और चेक करने पे यहाँ पे मुझे मैसेज मिला है इतने पैसे मेरे अकाउंट में आ गए हैं, ठीक है, ये आ गए हैं, ठीक है। ये देखिए मनी रिसीव्ड दिखा रहा है। अब मैं क्या करूंगा, मुझे पैसे रिसीव हो चुके हैं और आप एक बार अपने बैंकिंग ऐप में भी तसल्ली के लिए चेक कर सकते हैं। और अच्छे से चेक करने के बाद जब आपको लगता है कि हाँ पैसे आ गए हैं, उसके बाद आपको पेमेंट रिसीव बटन पे क्लिक कर देना है। अगर ये पेमेंट रिसीव का बटन नहीं काम कर रहा है, चैट का जो आइकन है इस पर क्लिक करेंगे, इसके ऊपर भी पेमेंट रिसीव आ जाता है। और जैसा कि पैसे आ चुके हैं तो पेमेंट रिसीव पे मैं क्लिक करूंगा, ठीक है, और जो पैसे हैं मैं उसे रिलीज़ कर दूंगा। यहाँ पे ये जो ऑप्शन आ रहा है पेमेंट रिसीव्ड, इस पर मैं क्लिक करूंगा, ठीक है। I have received and verified the payment, यहाँ पे मुझे पेमेंट रिसीव हो चुका है और मैं वेरीफाई करता हूँ। और कंफर्म रिलीज पे सिंपल मैं क्लिक कर दूंगा, पासवर्ड एंटर करूंगा, ये मेरे क्रिप्टो यहाँ पे रिलीज हो जाएंगे। तो ये Binance की तरफ से ईजी तरीके से जो भी क्रिप्टो है सेल करके पैसे अपने बैंक अकाउंट में मंगा सकते हैं। ये Binance की तरफ से यहाँ पे फैसिलिटी प्रोवाइड की गई है। P2P का अपग्रेड थोड़ा वर्जन है, इन्होंने अपने तरफ से बंदे वेरीफाइड रखे हैं ताकि वो स्कैमर ना हो। और यहाँ पे यह है कि इनकी तरफ से थोड़ी फीस लग रही है। तो ये Binance की तरफ से आप इजीली अपने डायरेक्ट बैंक अकाउंट या फिर यूपीआई के थ्रू पैसे मंगा सकते हैं। I hope मैंने जो आपको सारी चीज़ें आसानी से समझा दी है और मैं इसी तरीके से आपको समझाता रहूँगा। बस आपका प्यारा सपोर्ट चाहिए, कमेंट करना है, लाइक करना है, सब्सक्राइब करना है। और आपने अगर मुझे अभी तक Twitter पे फॉलो नहीं किया तो फॉलो कर लीजिए, हर तरीके के न्यूज़ अपडेट वहाँ पे आपको मिलता रहेगा। फिलहाल दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही है, आऊँगा नए वीडियो में किसी बहुत बेहतरीन टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।